सहारा मैरेज हॉल मुम्रा का शांदार ओपन वेडिंग हॉल विथ नेचुरल इन्वार्मेंट है चाहे आपकी शादी छोटी हो या बड़ी हम आपके सपनों को हकीकत में बदल देंगे इन हाउस डेकोर वियाईपी लाउंज के साथ एमपल आफ पार्क है डिस्टिनेशन वेडिंग, कॉटेज, गेस्ट रूम, स्वीमिंग पूल जल्द ही अविलेबल होने वाला है वेरियस डिसकाउंट ओफर जरूरत के हिसाब से दोनों हॉल इंटरकनेक्ट कर सकते हैं इजी कनेक्टिविटी के साथ वेस्ट कैट्रिंग सर्विस, फुल फ्लेज मेरिज हॉल विथ एट्रेक्टिव पैकेज के साथ जो आप की बजट में सहारा मेरिज हॉल महिस्तामुदिन खान और आप देख रहे हैं प्रहार टेम्स कल रात के समय करीब नौ से दस बज़े के आसपास में बरात ले जा रही एक बस अचानक रोट पर ही खराब हो गई और बस बंद होनी की वज़े से यहाँ पर लगभग डेड़ से दो घंटे तक ट्राफिक जाम के स्थिती बनी रही त्राफिक में लोग फसे रहे मुम्रा के एमेम्वली रोड जहां से शुरू होता है मित्तल के पास उसी गेट के पास में बस घुमाने के दोरान ये बस अचानक से खराब हो गई और रात का समय होने की वज़े से यहाँ पर धीरे धीरे काफी ट्राफिक जाम लग गया बस खराब होनी की वज़े से लंबा जाम लगा और लोग गाड़ियों से पाहर निकल कर शुर शराबा भी करने लगे इसी दोरान वहाँ एक अम्बूलेंस भी नजर आई जिसके बाद लोगों ने इस अम्बूलेंस को किसी तरह से रास्ता दिया तब जाकर ये अम्बूलेंस वहाँ से निकल पाई मगर सवाल उठ रहा था कि इतनी बड़ी ट्राफिक जाम यहाँ पर लगी है और इस बस को कैसे हटाया जाए जिसके बाद लोगों की भीड़ी कठा हुई और रोट पर बंद पड़ी इस बस को किसी तरह से मित्तल डोट गेट के पास में धक्का लगा कर ले जाकर ख़़ा कर दिया गया जिसके बाद घंटों से लगी ये ट्राफिक जाम धीरे धीरे समानी रूप से आगे की तरफ सुष्टानिक जी देख़्िए की सबस्ता मित्तल यहां बहुत्त आगे की साथ जानी आग इस बस्त्रण के लें। कि मैंने काफी टाइम यहां पर दिया है और मैं कहना है कि मुम्रा के लोग हो या कोई भी प्रॉब्म हो इसके लिए हर लोग यहां पर ख़ड़ रहते हैं कि मुसल्मान हो हर कोई एक दूसरे का सपोर्ट करते हैं और अवान की मदद के लिए ज्यादा से ज्यादा वक्त देते हैं अपने वक्त को छोड़ कर मेरी दुखान है वहां पर मैंने आज इसको छोड़ कर मैं यहां पर आया ताके लोगों को तकलीब ना हो और क्या और कुछ सबस्क्राइब कर रही तो लिए और सब्सक्र ढूं हुआं और लोगों का काम यह है कि लोग भी यानि उनका साथ से ना के ना के यानि उनके खिलाब जाएं हम अगर अभी उनके रूल को फॉलो करेंगे तो हमारे शेहर से यानि ट्रैफिक खतम हो सकती है अगर हम एक उनके को कॉपेट करेंगे तो झाल झाल